नमस्कार दोस्तों, Sushant Online Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम My Mother at sixty six पर Central idea पढ़ने वाले हैं, जो हर बार बोर्ड की परीक्षाओं में लगभग पूछा जाता है और इस बार भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। The poem My Mother at sixty six has been composed by an Indian poet Kamala Das. यानी कि कहने मतलब ये है कि the poem वह कविता, ठीक है, यानी जो कविता है My Mother at sixty six, मेरी माँ छियासठ वर्षीय की, यानी कि मेरी छियासठ वर्षीय माँ की जो कविता है वो हैज़ बीन कंपोज्ड, यानी कि हैज़ बीन कंपोज्ड वो रची गई है या लिखी गई है by an Indian, by an Indian poet, मतलब एक भारतीय कवि द्वारा जिनका नाम कमला दास है। ठीक है, the poetess says that, the poetess says that her mother is losing her health. The poetess मतलब होता है कवित्री, सेज मतलब कहती हैं, दैट की her mother is losing her health, यानी कि उनकी माँ की जो तबीयत है वो दिन पर दिन क्या हो रही है, बिगड़ती चली जा रही है। ठीक है, अच्छा, तो the poetess feels that, the poetess feels that her mother will die soon. तो जो पोएट हैं यानी जो हमारी कवयित्री हैं वो महसूस करती हैं कि हर मदर यानी उनकी माँ will die सून, जल्द ही मर जाएंगी। ठीक है, सो इसलिए, सो ही बीकम्स सैड, इसलिए वह उदास हो जाती हैं। ठीक है, जब उन्हें पता चलता है कि उनकी माँ, मतलब उन्हें ऐसा लगता है कि अब जो उनकी माँ है वो अब मरने वाली हैं, तो उन्हें बहुत दुख दुख होता है। ठीक है, वह बहुत उदास हो जाती हैं। She becomes of negative mood, वह नकारात्मक सोच में डूब जाती हैं, यानी उनका मूड जो होता है वो निगेटिव मूड में चला जाता है। ठीक है, but when she sees out of window of the car, लेकिन जब वह कार की खिड़की से बाहर देखती हैं, ठीक है, when she sees मतलब जब वह देखती हैं, सीज मतलब आउट मतलब बाहर की ओर, ऑफ विंडो खिड़की से, ऑफ the car यानी कार के, जब वह कार की खिड़की से बाहर की ओर देखती हैं तो क्या होता है, शी बीकम्स पॉजिटिव अगेंस्ट, वह फिर से पॉजिटिव हो जाती हैं। यानी कि वो जब कार में बैठी होती हैं और अपनी माँ को देखती हैं तो वो बहुत उलझन में हो जाती हैं, परेशान हो जाती हैं। ठीक है, लेकिन जब वह कार से बाहर देखती हैं तो वह फिर से सही ठीक हो जाती हैं, यानी उनका मूड जो होता है वो बदल जाता है। ठीक है, अच्छा, her mother's lifeless face troubles the poetess every time. Her mother's यानी उनकी माँ का, ठीक है, पार्ट ऑफ ईएस लगा इसलिए यहाँ पे उनकी माँ का, लाइफलेस मतलब कि मुरझाया हुआ, फेस मतलब चेहरा, ट्रबल्स मतलब परेशान कर देता है, दी पोएटेस मतलब कवित्री को, एवरी टाइम मतलब हर बार, यानी कि कवित्री की माँ का मुरझाया हुआ चेहरा उन्हें हर बार परेशान कर देता है। बट लेकिन the poetess is patience यहाँ पे एक एल होगा, ठीक है। But the poetess is patience लेकिन जो हमारी कवयित्री हैं वो बहुत ही धैर्यवान है, ठीक है। वह क्या करती हैं, she hides her tears and says, वह अपने आंसुओं को छिपा लेती हैं और, और कहती हैं सी यू सून अम्मा, हम आपसे जल्द मिलेंगी अम्मा, ठीक है। तो कहने मतलब ये है कि ये जो Central idea है my Mother at sixty six पर, ठीक है, ये एक कवयित्री हैं जो अपनी माँ के बारे में कहना चाहती हैं, जिनकी माँ छियासठ वर्ष की हो गई हैं, लगभग बूढ़ी हो चुकी हैं, तो उनके बारे में ये बताना चाहती हैं, ठीक है। वह कह रही हैं कि कैसे उनका मुरझाया हुआ चेहरा उन्हें हर बार परेशान कर देता है, वह किस तरीके से अपने लगाव को यहाँ पे प्रस्तुत करना चाहती हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं। The poem my Mother at sixty six has been composed by an Indian poet Kamala Das, ठीक है। The poetess says that her mother is losing her health. The poetess feels that her mother will die soon, so she becomes sad. She becomes of negative mood when she sees out of window of the car, ठीक है। She becomes positive again. Her mother's lifeless face troubles the poetess every time, but the poetess is patientful. She hides her tears and says see you soon अम्मा, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलती रहें, ठीक है।